जैसरी किष्णा रादे रादे आप सभी का स्वागत है मेरे एमा के ब्रतकता उपाय चैनल में दरसको आज की इस वीडियो में आपको धन प्राप्ति के उपाय बताने बाले हैं धन प्राप्ति के आपको बहुत ही अचूग उपाय बताने बाले हैं चैनल को सब्सक्राइब कर साइड में उल्को प्रेस करें, मेरी इसी तरह की उपाय कथा की वीडियो प्राप्त करने के लिए आज के दिन भी आप इस उपाय को कर सकते हैं, क्योंकि आज के दिन भी आज भी 81 का दिन है, और परवरत्नी 81 सबसे बड़ी 81 मानी जाती है, और इन आप हपते के अंदर कभी भी कर सकते हैं देखो धन प्राप्ति का सबसे अच्छा उपाय हम आपको बताने बालें जिन व्यक्ति को लाग प्रियतन करने पर भी धन संपंती परेशानिया दूर नहीं हो रही हैं और यदि आप तनाप परेशानिया आर्थिक समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो घबराय नहीं यह हैं आपके लिए एकदम सरल उपाय हम बताने जा रहे हैं आप अपनी सभी अपनी सुपिदाओं से किसी एक को भी अपना सकते हैं आप बस उनका नियमित उसका पालन करना है जो उपाय हम आपको बता रहे हैं उसी तरीके से आपको करना है स श्री अरी को आपको साम के समय आपको एक दीपक जला लेना है और एक दीपक जलाने के बाद आपको आसन लगाकर बैठ जाना है आसन लगाकर बैठने के बाद दीपक आपको बत्ति आपको ऐसी रखनी है कि कम से कम आदे गंटे वो बत्ति जलती रहे और आपको आसन लगाकर बैट जाना है और माहल अच्छमी जी के और विश्नु जी की एक फोटो या तस्विर जो भी है आपके पास वो रख सकते हैं और आपको बैट करके क्या करना है स्री सुक्त जी का पार्ट करना है अगर आपके घर में वो चालीसा नहीं है तो आपको क्या करना है ओम नमो करने के बाद आपको पांच बार श्री अरी से अपनी प्राथना दोरानी है जो आपकी मनो कामना है धन प्राप्ती की है कर्ज मुक्ती की है नौकरी की है जो भी आपकी समस्या है आपको बोल देनी है और दीपक को वहीं पर रखा रहने देना है इस से आपकी हर मनो कामना प पूरी होगी दीपक चलाने के भाद पूजा करने के फूजा करने के लिएक काम को क्या करना है इतना सा उप्ाय है आकर लिजीए आपकी हर मनों कामना पूरी होगी जैस्री किष्णा रादे रादे कमेंट वक्स में वसी लिखे ताकि आपकी हर मनो कामना पूरी हो हम भी यही कामना करते हैं